नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीरपरीचित दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक महतोपूर्ण जयानकारियों को ले करके आए आज हम सभी बेलपत्र और बेल के बारे में जानते हैं जो कि शिव जी को भी चड़ाते हैं आप बेलपत्र अभी श्रा मुल नास कर देगा सबसे पहले मधुमे मधुमे एक ऐसी बिमारी है आज के डेट में जिससे की मैक्सिमम लोग ग्रसित हो रहे हैं तो इसके लिए क्या करना होगा आपको कि 15 बेलपत्र जो कि शिव जी को चड़ाते हैं और 5 काली मिर्च पीसकर चटनी बना लिजिए एक ठीक हो जाएगा आपका बेल में पाए जाने वाले कुछ एक पोशक ततों के बारे में भी हम जानते हैं भोजन अंश 64 ग्राम, प्रोटीन 1.8 ग्राम, कैलोरीज 1.37 ग्राम, फासफोरस 50 ग्राम, खनीज लवन 1.7 ग्राम, कार्बोहाइटरेट 31.8 ग्राम, इसमें विटामिन B1, विटामिन B2, विटामिन C भी परियाप्त मातरा में होती हैं अब हम जानते हैं कि अपच में कैसे इसका प्रयोग करेंगे वायू और मल में बदबू आना अपच का निर्देशक लक्षण है अगर आपको मल में और वायू में बदबू आती है यानि कि आपका खाना सही ठंग से डाइजेस नहीं हो रहा है अपच के शिकार हैं आप अपच होने पर एक बार का खाना छोड़ दें यानि कि एक टाइम खाना नहीं खाएं बीस पत्ते बेल के लेकर के उनको पीस करके निचोड़कर रस निकाल लिजे इसमें आठ पीसी हुई काली मिर्च जरासा से अंधा नमक मिला कर और इसे पी लीजिए इस प्रकार तीन खुराक हर तीन घंटे के अंतराल से पीजिए आपका अपच दूर हो जाएगा इसते पाचन भी मजबूत होगा अगर आपको दस्त लग रहा हो तो बेल का सुखा हुआ गुदा पीसकर दो चमच सुभा और दो च चमच शाम दो बार ठंडे पानी से ले लिजिए दस्त रूप जाएगा अगर जल गया हो आपका कहीं पर तो जले हुए पर बेल का चोन एक चमच दो चमच सरसों के तेल में मिला कर गर्म करके जले हुए अंग पर लेप लगाईए लाभ होगा आपको आव यानिकी मल बेल गीरी और आम की गुठली दोनों को समान मातरा में पीस कर एक एक चमच चावलों के मार से सुबह शाम फंकी लिजिए आउ आना बंद हो जाएगा अगर आप कबज के शिकार हैं तो 15 गराम बेल का गुदा और 15 गराम इमली दोनों को आधा गिलास पानी में मसल कर एक अप दही और स्वाद के अनुसार चीनी मिक्स कर लिजिए लसी बनाएए और पी जाएए कबज दूर होकर पेट साफ हो जाएगा बेल का शर्बत तो अतनियों में जरा भी मल नहीं रहने देगा इसके साथ साथ ये शक्तिवर्धक भी होता है पके हुए बेल के गुदे को स लिष्ट पूश्ट हो जाएगा आपका कुकुर खासी है अगर आपको तो सो गराम बेल के पत्ते पीस कर लुगदी बना कर सौ गराम घी में इसे लुगदी को डालकर सेंकिए सेंकिए ये ध्यान रखना है आपको धकन लगां कर के सेंकें जिस से गंध उड़ नहीं पाए जब लुगदी जल जाए तब पीश कर चून बना लिजिए, चूटकी भर्य चून शहद मिलाकर सुबह शाम दो बार चाटिए, कुकुरखासी तीन-चार दिन में ठीक हो जाएगी। रक्त वर्धक यानि कि रक्त बनाता है ये, बेल का गुदा सुखा कर पीश लिजिए, गर्म दोध में इसकी दो चमच और स्वाद के अनुसार पीशी होई, मिश्री मिलाकर रात को पीजिए, यह अच्छा रक्त वर्धक टॉनिक है। रक्त शोधक भी है ये, बेल का चुन और देशी बुरा यानि कि चीनी समान मातरा में मिलाकर पानी से फंकी लिजिए, आपका रक्त शुद्ध हो जाएगा। अगर आप पेचिश के सिकार हैं, तो सुखी हुई बेल, धनिया, समान मातरा में पीश लिजिए, और इसके धुगनी मातरा में पीशी हुई मिश्री मिला लिजिए, इसके एक चम्मत सुवा, शाम ठंडे पानी से फंकी लिजिए, दस्तों में रक्त आना बंद हो जाएगा यानि कि बवा सीर में लाभ होगा आपको, इसके अलावा एक और अन्य प्रोयोग भी है इसके लिए, बेल का सुखा हुआ गुदा और सौंफ दोनों को 15-15 ग्राम, 68 ग्राम, इन सब को पीश करे गिलास में मिक्स करके उबाल लिजिए, आधा पानी रहने पर इसको छान करक पीजिए, ऐसा दो खुराक रोजाना सुबह शाम लिजिए, मल में अगर बलड हा रहा होगा तो वो ठीक हो जाएगा, गरभावस्था में उल्टी, दस्त हो तो बेल का गुदा 5-5 ग्राम, दिन में 3 बार हर रोज खाईए, आपको लाभ होगा, यक्रित में दर्द हो तो ब तो दोच, आधा चमच पीची होई हल्टी और एक चमच गी, एक गिलाभ में घोल कर सुबह शाम, दो बार रोज पीजिए, इससे हड़ी जूड़ जाती है, और हड़ियों को मजबूती मिलती है, तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी, आप सभी कुछे धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों